प्लॉट से मकान तक इस वीडियो में आपको मैं कैपिटल स्मार्ट सिटी ओवर्सीज प्राइम ब्लॉक में ब्लॉक जो ओवर्सीज प्राइम ब्लॉक है उसके हवाले से एक्स्पेरिन करूंगा इस में तीन बाते होंगे नमबर बन इसके location of prime block नमबर टू, what are the dimensions of plot which are being offered in overseas prime sector F and नमबर त्री, कि इसमें इसमें development का status overseas prime sector F में क्या है, सबसे बात करेंगा location की, तो location के लिहाद से overseas prime block जो है, वो सबसे अच्छा block है overseas prime का, जैसे कि overseas prime में एक block जिसमें सबसे बड़ी category के plot, यानि कि एक कनाल, दो कनाल और चार कनाल के plots रखे की हैं, वो overseas prime sector F है location in essence ऐसे है कि इस block की elevation हर एक block को हर एक sector को माद देती है, overseas prime overseas east, अब तक जितने sectors launch हुए हैं, उनमें जितने भी blocks हैं, तब सबसे अच्छी elevation जो है वो इस sector की है, उसकी reason यह है कि इस block से आपको एक तो number one इसकी चार साइट्स, जो चारो साइट्स हैं, उससे आपको view बहुत अच्छा मिलेगा जिन membrane के यहां पर plot होंगे, number one उनका view elevation बहुत अच्छा मनेगा, and number two कि इस block से adjacent जितने भी sectors हैं, वहां से view जो है, golf course का भी नहीं आता, लेकिन इस block से आता है, इस block से अच्छी elevation यह कि access road one से direct access इस block की, यहने कि main boulevard से आप direct access ले सकते हैं, और location के लहाज से elevation इस block की बहुत ज्यादा एहम है, इस वक्रीन पर footage देख रहे हैं आप, यह overseas overseas prime sector F में उस street की footage जहां पर दो कनल और चार कनल के plots हैं, बाकि आगे मैं आपको Google Earth location की मदद से इसकी तमाम details explain करता हूं, कि Google Earth location पे इस block में इस north, east, west, south, चारो साइट्स पे कौन से sectors आते हैं, और वहाला details हैं इस block के वाले से, वह आपको यह जो plots हैं यह पचास पाइन नवे मरलों में बात करें तो 20 मरला और अगर हम square yards में बात करें तो पांसो गस का plot बनता है, अगर हम बात करें यह जो light yellow के plot है, light yellow plot जो इसका front है 75 feet है, back इसकी 120 feet है, 75 by 120 का plot है, size इसका मरलों में 40, कनाल में 2 कनाल, और अगर हम चार कनाल, मरलों में 80 मरला, और अगर हम गजों में बात करें, 2000 गज का plot है, यह तीन तरह की dimension है, जो overseas prime sector F में offer की जा रही है, अगर हम 4 sides की बात करें तो north side पे इसके खाली space है, sil river के साथ तो यहां से इस block की ventilation बहुत अच्छी बन जाती है, east side पे sector E है, और sector E में 7 मरला के plot है, इसके अगर बात करें, west side पे तो यहां पे apartment building, प्लस यहां पे 4 मरला commercial plots हैं, यह commercial market है, इस sector की, वो यहां पे located है, और अगर south side बात करें, south side पे इसके sector H बाकिया है, अब इन चारो side की, चारो dimension की में आपको clear करके बता दिया है, यह चारो side जो है, यह इसकी बनती है, अब इसकी देखते है Google Earth, images के Google Earth पे, इस वक जो इसकी development का status है, वो क्या है, और satellite images पे आपको मैं explain कर दूँगा कि previously, मैं Google Earth location से पहले, इसकी entrance के हाले से बता दूँँ, entrance जो इसकी carpeting हो चुकी है, इस road की मकमल carpeting और इस road की मकमल carpeting हो चुकी है, और ground जाकर साइट विजट भी कर सकते हैं, और यहां पे गूगल Earth पे images नजर नहीं आ रही, बट यहां पे even जो plantation है, इस roundabout पे और इस roundabout पे, यहां पे start में, यहां पे जितनी plantation है, वो भी हो चुकी है, अब बात करते हैं जिसकी previously, चन्द मा के दुरान जो इसमें development हुई है, वो किस तरह से है, overseas sector F की, अभी अब satellite पे जो images देख रहे हैं, यह Google Earth satellite page, July 2021 की updated images हैं, और updated images में आप अंदादा लगा सकते हैं, कि इस वक्क जो development का status है, वो क्या है, मैप को थोड़ा reverse करता हूँ, आपको idea मिल जाएगा, May 2021 में, यह कुछ site इस तरह से दुखाई जी देती, अगर हम बात करें, January 2021 में, तो site काफी साथ raw land थी, site पे से जो काम हुआ था थोड़ा सा, वो सिर्फ इस पार्ट पे हुआ था, बाकी यह वाला site जो निगलेक्टिट ही था था था, लेकिन अभी इसकी development जो है, वो काफी तेजी से जारी है, अगर हम बात करें, इससे 2020 year में वापस जाएं, 2020 में, जुलाई में यहां पे कोई काम ही नहीं हुआ था, यानि कि सेक्टर बिलकुल जो पूरा सेक्टर है, raw land थी, अभी यहां पे कुछ भी नहीं हुआ था, अगर हम बात करें, में 2020 में, तब भी site में जिस वैसी की वैसी हैं, अगर हम बात करें, में 2021 से पीछे कर जाएं, अपरिल 2021 में, तो आपको पूरी site जो है, वो रॉल आइंट की फॉर्म में नजर आती है, यह जो आपको सेक्टर कुछ नजर आ रहे हैं, यह पहले कोई और सुसाइटी थी, लेकिन बाद में Capital Smartity की मेनेजमेंट ने, आपको आइडिया मिल जाएगा कि इस सेक्टर में कितनी development हुई है, उससे आपको काफियात तक understanding मिल जाएगी, कि जिन लोगों ने भी यहाँ पे investment किये Capital Smartity पे, तो उसकी investment पे follow-up किया है, कि आज की date में उनकी investment कहां stand करती है, specifically किसने अगर 40% दे के booking किये हैं, और यहाँ पे location choosing किया है, तो उन membrane के लिए location बड़ी एहम है, अब यहाँ स्क्रीन पे जो footage देख रहे हैं, दोबारा 7, यानि कि July 2020 की satellite images हैं, आगे move करें, तो यह January 2021 की satellite images हैं, आगे move करें, तो यह May 2021 की satellite images हैं, उससे आगे move करें, तो July 2021 again यह images हैं, यह आपको changes दो नजर आ रही हैं, यह itself आप गरबाट के itself भी टैली कर सकते हैं, इसके लिए कोई rocket science नहीं है, कोई आप सिर्फ Google Earth डाउनलोड करें, लैब टॉप पे या PC पे या इवन मॉबाइल पे भी, तो आप यह सारी चीज़ें itself टैली कर सकते हैं, अब मैं आपको real-time footage दिखाता हूँ कि इस वक्त साइट पर development का status क्या है, अगें back to real-time footage और इस वक्त डिसमबर 2021 में साइट के updated footage एक सिकते हैं, इस वक्त साइट पर development का status क्या है, most probably इस प्राइम ब्लॉग का जो possession है, वो आफर होगा September onwards, साइटी चाहे तो अभी possession इसका offer कर सकती है, क्योंकि स्ट्रीट का layout plan में कमल है, तो construction के लिए minimum किसी हर individual को 8 मां से 9 मां का time required होता है, अपने घर की construction के लिए, साइट वाइस जो बागी काम है, क्योंकि बैसिक काम अगर complete हो, लेवलिंग वाला काम और अर्थवर कम्लीट हो, तो बागी काम जो sidewise चलते रहते हैं, जिसमें saverage है, जिसमें street lights का लगना, जिसमें आपके foot pass का बनना, streets का बनना, वो sidewise चलते रहते हैं, बट society चौनके overseas central को पहले selling के लिए पेश किया गया था, 2019 में, अगर सप्टमबर 2020 में उसको पहले develop कर दिया गया, तो definitely उसकी वज़ा से society उसका possession लेट करेगी, बट society इसको आज भी date में भी possession offer करने की position में बिलकुल है, अब बात करते हैं, जि मैंने शुरू में बहले बात की थी, location की, second बात जो थी वो dimension of plot की, अब आते हैं जी current status of development overseas prime sector F में क्या है, इस ब्लॉग में development का status है, वो आप मैंने satellite images की मदद से, प्लस अभी जो आप real time footage देख रहे हैं दोनों की मदद से, मैंने explain करने कोशिक है कि इस sector को जो connecting roads हैं, वो complete हैं, इस sector की जो proper saverage की line है, वो बिची हुई है, इस saverage line block तक, अब बाकी जो sector की onwards block से street तक होती है, street का क्योंको layout plan अभी बन रहे हैं, तो वो इस दुरान तकरीबन complete हो जाएगा, within three months वो भी complete हो जाएगा, जो basic काम होता है न, जो development में मुश्किल काम होता है, वो society की तरफ से already complete किया जा चुका है, अब society की तरफ से इसको जो बाकी nominal काम है, उन पर working हो रही है, और most probably जल्दी ही वो काम भी complete हो जाएगे, आप approximate अगर time frame लगाना चाहते हैं, कितने time तक मुकमल हो जाएगे, तो ये time frame तकरीबन आप 3 माह से 6 मेने का लगा सकते हैं, कि इसमें ये जो बाकी remaining काम है, वो भी complete हो जाएगे, जैसे कि sector G में complete हुआ है, sector H में complete हुआ है, इस block के बाद मैंने A से लेके, F तक तक तमाम blocks की पहले ground video, प्लाव उसके बाद ये पुरी aerial video, दोनों जो बनाई है, ताकि जिन मेंमरान की investment है, उनको साल केंट पर प्रॉपर एक follow up मिल सके, जैसे पहले मैंने को overseas east की बनाई थी, ये दोनों block है जो सबसे जाए develop हैं, overseas central का जो कि map अभी block wise नहीं आया, तो मेरे पास उसकी leverage नहीं है, कि मैं block wise video बना सकूँ, executive block का आया है, लेकिन executive block का B block, partially block developed है, उसके लावा कुछ develop है नहीं है, तो दिखाने के लिए वहाँ पर कुछ है नहीं, जो बाकी block है, उसके मैं multiple time videos बना चुका हूँ, लेकिन उस पर development जो है, वो as it is है, उसमें कोई development नहीं हुई, जब future में वहाँ पर development होगी, तो मैं वो आपके साल लाजमी शेयर करूँगा, मैं जार सी बात है कि society की development team नहीं हूँ, मैं overall एक marketing के लाजसे आपको बतासकता हूँ, कि यहां पर site पर हुआ क्या है, मैं यह जाके itself develop नहीं कर सकता, यानि कि मैं machinery ने चलाकर उसको level नहीं कर सकता, मैं असको सिर्फ यह बतासकता हूँ आपको, कि कौन से sector का map आया, कि sector में कितनी development हुई है, so far and so on, इतना ही explain करता हूँ, बाकी जो development लगाम है और society की management का है, तो definitely आप उनसे consult कर सकते हैं, कि development उनकी sector से किस तरह से है, overseas is this की development मैंने पहले video share की थी, जिसमें A block से लेके, K block तो development, L block को तो उन्होंने बिल्कुल map से, society निया map जो निकाला है, out कर दिया है, और beach में G, H और F block, ये block मकमल non-developed हैं, बाकी block develop हो गए हैं, E block भी partially non-developed हैं, और K block भी partially non-developed हैं, इसके लबाब जो overseas prime है, इसमें जितने sector पे काम हो रहा है, मैं इसकी sequence वाइज वीडियो बना रहा हूँ, और इन्शाल आगे जाके, मैं तमाम details की share कर दूँगा, so this was it from today, अगर आपको capital smart city, ये lahore smart city में booking के वाले, इसको कुछ मालमा चाहिए हो, तो मेरे number आपके screen पे available है, आप मुझे WhatsApp कर सकते हैं, इसके लावा हमारी website विजिट करना मत भूले, www.mkansolutions.com अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे, तो प्लीज रू लाए, कॉमेंट और शेर, और चैनल को subscribe करना मत भूले, रिजवान चीमा को दीज़े अज़ाजत, अगली वीडियो तक के लिए, खुदा हाफिज,